Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. आज हम पढ़ेंगे UGC NET JRF के PREVIOUS YEAR QUESTIONS के बारे में, जो कि मैं पहले भी पढ़ाती आई हूँ कई वीडियोस में, और इससे भी पहले मैंने कई सारे वीडियोस में आपको UGC NET HOME SCIENCE के PREVIOUS YEAR QUESTIONS हैं या इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं या रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, सभी कराए हुए हैं। तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के UGC NET JRF HOME SCIENCE के इस तरीके से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको आप सर्च कीजिए और देख सकते हैं, आराम से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। एंड पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएंगे। जो प्रोसीजर है जैसे ही वो आप फॉलो करेंगे आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। चलिए लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। आज भी UGC NET JRF HOME SCIENCE के स्टूडेंट्स के लिए ये क्वेश्चंस हैं, ये PREVIOUS YEAR QUESTIONS हैं जो कि अभी सीरीज चल रही है, मैं कराती आ रही हूँ, सो आपको रिवाइज करवा रही हूँ। तो आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है ये, जिसमें पहला क्वेश्चन आपके आ जाता है, अंतरायीकृत संचार दो लोगों के बीच होता है। It means interpersonal communication. Communication is संचार, ठीक है, जहां पर आप अपने विचारों भावों का आदान प्रदान करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, वो हम उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कम्युनिकेशन बोलते हैं। क्लियर हो गया। यहाँ पर है आपके अंतरायीकृत संचार, इट मीन्स इंटरपर्सनल। एक होता है इंट्रापर्सनल। इंट्रापर्सनल मतलब जब आप स्वयं से बात करते हैं, जैसे लाइक मोटिवेशन है, सेल्फ का रियलाइजेशंस है, सेल्फ रियलाइजेशंस है, उसको इंटर इंट्रापर्सनल बोलते हैं, ठीक है ना। इंटरपर्सनल जब आप दो लोगों के बीच में संपर्क कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो ये असर्शन ये बोल रहा है। तो कारण क्या है कि जब भी हम मूल्यांकन करते हैं, मतलब इवैल्यूएशन करते हैं, अपनी आंतरिक और बाह्य उत्तेजनाओं पर प्रतिक्रिया करते हैं, एक्शंस करते हैं, रिएक्शंस करते हैं, तब ये संचार होता है। तो आपका कौन से ऑप्शंस इसमें ठीक हो जाने चाहिए? आपके दोनों ही ऑप्शंस ठीक है। देखिए इंट्रापर्सनल स्वयं में होता है, जब आप स्वयं से बात करते हैं, ठीक है ना, स्वयं में मोटिवेशन है, मैंने बताया ना, सेल्फ का रियलाइजेशन है, या स्वयं से आप कुछ पूछते हैं, कुछ करते हैं स्वयं में, अपने आप में। लेकिन इंटरपर्सनल जब आप दो लोगों के बीच में संपर्क करते हैं, आप हैं, आपकी फ्रेंड है, आप फ़ोन पर बात कर रहे हैं। ग्रुप में कम्युनिकेशन होता है जहाँ पर दो या दो से अधिक लोग होते हैं, ठीक है ना। जब दो से अधिक लोग होते हैं तो वो ग्रुप कम्युनिकेशन कहलाता है। These are the types of communication. मैंने कम्युनिकेशन वाले वीडियो में पढ़ाया हुआ भी है, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो इसके बारे में पढ़िएगा। ओके, चलिए now we move on next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम के चरणों को सही क्रम में लगाइए। जो ओरिएंटेशन है, कार्यक्रम किया जाता है, कोई भी प्रोग्राम सेटअप किया जाता है, उसकी जो आपके प्रोसेस है उसको आपको क्रम में लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है, यूनिट से परिचय है, नीति और अभ्यासों की समीक्षाएँ हैं, मतलब जो भी आप प्लान्स कर रहे हैं, नीति बना रहे हैं, जो प्रैक्टिस करना है उसकी समीक्षा करना, संस्था से परिचय, इट मीन्स जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसका इंट्रो, रोजगार दस्तावेजों को पूरा करना, सहकर्मियों से जो आपके साथ के आपके को रिलेट रिलीग्स हैं, आपके कलीग्स हैं, उनसे परिचय, नियोक्ताओं की अपेक्षा की समीक्षा, कार्य से परिचय। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से ठीक हो जाना चाहिए? आपके ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन ठीक हो जाना चाहिए यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग। अब बाकी आप लोग चेक भी करते चलेंगे। Option number C is correct. सबसे पहले आपके आता है संस्था से परिचय। जिस भी जगह आप प्रोग्राम सेटअप करने जा रहे हैं वहाँ किस आप संस्था में करेंगे, किस प्लेस पे करेंगे, किस ऑर्गेनाइजेशन में करेंगे, उसको आपको, उससे आपको परिचित होना चाहिए। क्लियर हो गया? Now the next question is, ICDS programme के निम्न कार्यकर्ताओं को उसके बढ़ते हुए अधिकारियों के क्रम में लगाइए। आईसीडीएस, मैंने आईसीडीएस आपको पढ़ाया हुआ है, इंटीग्रेटेड CHILD DEVELOPMENT स्कीम को अच्छे से एक अलग वीडियो में समझाया हुआ है, और उसमें जो आपके कार्यकर्ता हैं, जो भी उसमें वर्कर्स, अ, मतलब अपना कोऑपरेट करते हैं, सहयोग देते हैं, जिनके थ्रू ये प्रोग्राम चल रहा है आज भी इंडिया में, उसका क्या क्रम है उसको लगाइए। मुख्य सेविका, जिला प्रोग्राम अधिकारी, बाल विकास प्रोजेक्ट अधिकारी, आंगनवाड़ी सहायिका, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता। तो ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है, आपको मैं पढ़ा चुकी हूँ, आप स्वयं से करेंगे ये क्वेश्चन। आईसीडीएस प्रोग्राम के कार्यकर्ताओं को देख लीजिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिन्होंने भी आईसीडीएस वाला वीडियो नहीं देखा है वो वीडियो भी देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे प्रोग्राम्स, इनसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। ओके, तो ये आप खुद से कर लेंगे, मुझे लगता है आपको कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए इस क्वेश्चन को करने में, आप आराम से कर सकते हैं। क्लियर है? इससे आपका रिवीजन होगा, आपको स्वयं समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, स्वाद उत्प्रेरक पदार्थों का प्रयोग खाद्य पदार्थों का स्वाद बढ़ाने में, मतलब टेस्ट को इम्प्रूव करने में किया जाता है। आपके जो टेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, वे अपने स्वयं के विशिष्ट स्वाद को जोड़कर स्वाद बढ़ाने की अपनी कार्रवाई करते हैं। अजर्शन आपसे कहता है कि आप कोई भी टेस्ट बढ़ाने के लिए कुछ भी डालते हैं, तो किसी भी फूड प्रोडक्ट को आप बना रहे हैं, आपने टेस्ट इंप्रूव करने के लिए किसी में इमली डाल दी, किसी में आमचूर डाल दिया, किसी में कुछ सॉस डाल दिया, किससे टेस्ट बढ़िया आएगा, है ना। तो वे अपने स्वयं के विशिष्ट स्वाद को जोड़कर स्वाद बढ़ाने की अपनी कार्यवाही करते हैं। अब वो क्या करते हैं, आप मान लीजिए आपने आलू की सब्जी बनाई, जिस तरीके से आजकल आप ऐड भी देखते हैं, और आपने मान लीजिए मैगी मसाला ऐड कर दिया, तो अब क्या होता है, मैगी मसाला क्या करता है, अपना जो टेस्ट है वो उसमें इम्प्रूव ऐड कर देता है, और जो आपकी पोटैटो की वेज है, वेजी है, उसको और ज़्यादा टेस्टी बना देता है, ठीक है। तो वो दोनों ही मतलब ये जो है पॉइंट बिल्कुल ठीक है। और जो मैगी है वो क्या है, वो जो सॉरी मैगी का जो पाउडर है, वो मसाला जो है, वो आपके स्वाद उत्प्रेरक पदार्थ में आ गया एक तरीके से, टेस्ट को इम्प्रूव करने के लिए एक्स्ट्रा मटेरियल आप यूज़ करते हैं। तो इसमें आपके दोनों ही ऑप्शन ठीक हो जाने चाहिए। Okay, now the next question is, सूची वन में दिए गए मदों को सूची सेकंड में दिए गए मदों से मिलाइए। अब सूची वन में कुछ आपके दिए हुए हैं पॉइंट्स, कुछ सूची सेकंड में दिए हुए हैं, जैसे एंथ्रोपोमेट्री है, डेसिबल है, बिल्डिंग है, इकबाना है, प्लिंथ है। प्लिंथ तो आपके सेकंड ऑप्शन में आ गया। तो इसमें आपके क्या हो जाना चाहिए, अब डेसिबल है, डेसिबल जो है वो किसकी इकाई है, आपके शोरगुल आ गया ध्वनि में, ठीक है। जो आपके साउंड है वो किसमें नापी जाती है, डेसिबल में नापी जाती है। तो इस तरीके से आप मिला सकते हैं और उसको लगा सकते हैं ऑप्शंस को। तो यहाँ पर आपके जो ऑप्शन करेक्ट हो जाना चाहिए वो है आपके ट्वेंटी थर्ड में option number A is correct. Okay, now the next question is, सूची वन में कुछ उपकरण दिए हुए हैं, उसमें सूची सेकंड में कुछ उसके मेजरमेंट्स दिए हुए हैं, माप दिए हुए हैं, जिसके लिए वो उपकरण यूज में लाए जाते हैं, उसे आपको मिलाना है। जैसे सेडिटियोमीटर है, स्किन फोल्ड कैलिपर्स है, फाइबर ग्लास टेप है, इन्फेंटोमीटर है, स्फिग्नोमीटर है। तो स्फिग्नोमीटर किसके लिए यूज़ किया जाता है, रक्तचाप के लिए यूज़ किया जाता है, ब्लड प्रेशर को आपके चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपके ये यहाँ पे इस तरीके से मिल गया, तो ये आप इसको भी आराम से मिला सकते हैं खुद से समझ के, और आपने पढ़ा भी होगा। इसमें option number B is correct हो जाएगा आपका। फिर आप इसको मिलाइएगा, B is right. Now the next question is, एक प्रवृत्ति के रूप में एकलता, एकलता मतलब सिमिलैरिटीज पिछले कुछ वर्षों में काफ़ी बढ़ गई है। आ, किसमें सिमिलैरिटीज, मान लीजिए आपके जो जेंडर बायसनेस था वहाँ की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। महिलाओं में उच्च श्रेणी वाली नौकरियाँ, देर से विवाह और तलाक की बढ़ी हुई दर ने एकलता में योगदान दिया है। कारण जो अभिकथन है कि जो एकलता है वह कुछ वर्षों में काफ़ी बढ़ गई है, क्या ये कारण है एकलता का बढ़ने का? तो आपके इसमें आ जाएगा ए और आर दोनों ही सही हैं। यहाँ पर ऑप्शन ये ठीक हो जाना चाहिए। महिलाओं में उच्च श्रेणी वाली नौकरियाँ, देर से विवाह और तलाक की बढ़ी हुई दर ने एकलता में योगदान दिया है। हाँ जी, बिल्कुल सही है। अब तलाक होते हैं, डाइवोर्स होते हैं, डाइवोर्स जो हो जाते हैं वो फीमेल सेक्शन को नीचा दबाने के लिए किया जाता है ना, मतलब कि फीमेल है ये कुछ कर नहीं सकती, दूसरी शादी करके आ गया और डाइवोर्स दे दिया, जो कि पहले था बहुत इजीली डाइवोर्स दे देते थे। तो वो जब दर बढ़ी है तो क्या किया गया, जो फीमेल का सेक्शन है उसको इम्प्रूव किया गया, उसको जो है सिमिलैरिटीज प्रोवाइड की गई, जो बहुत सारे हक हैं वो उसको दिए गए कि इस तरीके से किसी भी औरत को डाइवोर्स नहीं दिया जा सकता है, मतलब कुछ भी, और उच्च, उच्च पद की नौकरियाँ भी लेडीज़ को प्रोवाइड की गई। तो ये चीज़ ने क्या किया है, एकलता में योगदान दिया है, ठीक है। देर से विवाह, अब पहले क्या करते थे, छोटी उम्र में लड़कियों की शादी कर देते थे कि नहीं इन्हें पढ़ाना लिखाना नहीं है, हमें इनकी शादी कर देनी है। माँ बाप ने देखा बच्ची पैदा हुई तो सबसे पहले उसको चिंता हो गई शादी की, लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज के टाइम पर क्या है, माँ बाप पहले सोचते हैं कि हमें अपने बच्चे को अच्छे से पढ़ाना है, क्या एजुकेशन लेनी है। लड़कियां भी खुद अलग-अलग फील्ड्स में जाकर अलग-अलग पहचान बना रही हैं। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन आपको। नाउ द नेक्स्ट इज, लिंग समाज का एक निश्चित निर्माण है। लिंग यहाँ पर बात आई थी आपके जेंडर की, ठीक है, सेक्स की, जेंडर की। समाज का एक निश्चित निर्माण है। लिंग समय या संस्कृति में बदलाव के साथ नहीं बदलता। बिल्कुल दोनों ही सही हैं। एक भी किसी भी सोसाइटी में जेंडर तो होता ही होता है कि भाई ये फीमेल है इतनी, इस सोसाइटी में इतने मेल्स हैं, इतने पुरुष हैं, इतनी महिलाएं हैं। तो जेंडर तो सोसाइटी का एक निश्चित निर्माण है ही, जो कि कभी भी बदल नहीं सकता। चाहे आप किसी भी कल्चर में चले जाइए, किसी भी टाइम में चले जाइए, वो नहीं बदल सकता। तो आपके दोनों ही ऑप्शन जो है बिल्कुल सॉरी सही हैं। गलत ऑप्शन पे लग गया मेरा। Option number B is correct, sorry C, C is correct, option number C is correct, not A और B, C is correct. Now the next is पारंपरिक रिंग कताई की क्रिया का सही क्रम दीजिए। रिंग कताई जो ट्रेडिशनल है उसकी जो प्रोसेस है उसका आपको सही क्रम देना है। उठाना, कंघी करना, खोलना, साफ करना, सम्मिश्रण, कार्डिंग, कताई, रोविंग, ड्राइंग एंड ड्राफ्टिंग। तो इसमें आपके क्या हो जाएगा, इसमें आपके सबसे पहले आता है कोई भी आप, अ, फाइबर लाते हैं, आप उसको सबसे पहले क्या करते हैं, खोलते हैं, साफ करते हैं, देन उसको आप मिक्स सम्मिश्रण करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सबसे पहले आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके हो जाना चाहिए option number C is correct, ये वाला ऑप्शन आपके सही हो जाएगा, option number C is correct. आप इसको अच्छे से पढ़ के देख सकते हैं। Now the next is disperse dyes transfer छपाई में यूज नहीं किए जा सकते। क्यों नहीं किया सकते? क्योंकि ऊंचे ताप पर गर्म करने पर डिस्पर्स डाइज जो होते हैं वो उदात्त नहीं होते। आपके ऑप्शन ये दोनों ही बिल्कुल करेक्ट हैं, ए और बी दोनों ही सही हैं। नेक्स्ट इज दिए गए विधान को उनके क्रियान्वयन के आधार पर पूर्व से नवीन की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पर जो कूट है वो नहीं आ पाया है क्वेश्चन का, लेकिन ये अधिनियम आए हैं चारों। अब इन्हें आपको खुद से पूर्व से नवीन मतलब सबसे पहला जो पुराना था और नया जो है आज जो बिल्कुल करेंटली मतलब नया बनाया गया है जिस भी टाइम पर, उसमें आपको ऑर्डर में इसको अरेंज करना है। तो आपके सबसे पहले है पॉस्को अधिनियम है, देन आरटीई है, देन आरपीडी है, देन आपके जीएडब्ल्यूए मतलब गोवा है, गार्डियंस एंड वार्ड्स एक्ट 1890, ठीक है। जो पॉस्को है यह है protection of children from sexual offence act 2012 में ये आपके आया एक्ट। देन आपके आ गया RTE, right to education of free children compulsory education act 2009, जो कि आपके एक राइट बन गया है, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा अधिनियम। आरपीडी आपके आ गया right of person with disabilities act 2016, ठीक है। And the last one is GAWA, it is guardians and wards act 1890। तो ये आपको लगाने हैं ऑर्डर्स में, मैंने आपको चारों ही बता दिए, इनके बारे में पढ़िए और लगाइए। Okay, now the next is, एक परिवार का बजट विभिन्न मदों के तहत खर्चों का विवरण लिखने का तरीका है। यह परिवार को उनके आय के अंदर रहने में मददगार होता है। भाई एक परिवार है, कोई भी, चाहे मिडिल क्लास हो, हाई का तो मैं नहीं जानती, लेकिन मिडिल क्लास जो भी होते हैं, जो उनकी इनकम आती है, या लोअर क्लास जो होते हैं, वो सब अपना बजट लिखते हैं कि भाई हमने इतना खर्चा करना है, सारे खर्चा एक विवरण वो लिखते हैं कहीं ना कहीं कि हमने महीने भर में कितना खर्च किया, कितना हमारा बचा। तो ये क्या क्यों करते हैं वो, उनके आय के अंदर रहने में मददगार होता है। बिल्कुल ऑब्वियसली दोनों ही ऑप्शन बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सही है। भाई हम जो भी हमारी इनकम है उसके अंदर रहकर ही हमें खर्च करना है, तो ये हमें हेल्प करेगा। हम अगर लिख लेते हैं कि हमें यहाँ पर इतना खर्च करना है, यहाँ पर इतना खर्च करना है, इतने का राशन लाना है, इतना हमारा इलेक्ट्रिसिटी का जाएगा, इतना हमारा पानी का जाएगा, तो ये दोनों ही ऑप्शंस ठीक है। Now the next question is, सूची वन में कुछ संख्याएँ दी हैं, उनको सूची सेकंड में दी गई सेवाओं से मिलाइए। रेस्टोरेंट, हवाई अड्डे, मॉल्स, हॉस्पिटल, कैफेटेरिया, रेलगाड़ी। अब क्या क्या होता है रेस्टोरेंट्स में, क्या होते हैं आपके, हवाई अड्डे में कैसे सेवा मिलती है आपको, मॉल्स में फूड कोर्ट्स होते हैं, आपको पता है आप कभी भी मॉल्स जाते हैं, बहुत ही सबसे सिंपल ले लेते हैं, तो मॉल्स में आप जाते हैं तो फूड कोर्ट्स होते हैं, ठीक है। हॉस्पिटल्स में क्या होता है, हॉस्पिटल्स में आपके डिसेंट्रलाइज्ड होता है, कैफेटेरिया है, रेलगाड़ी में क्या सेवा प्रदान की जाती है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन मिलाना है, इसको लगाना है। इसमें आपके ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मैंने आपको आंसर बता दिया, अब आप इसको अच्छे से मिला सकते हैं और समझ सकते हैं। नाउ द नेक्स्ट इज, बच्चे अपने जोड़ीदार के साथ सामाजिक संलग्नता प्रदर्शित कर रहे हैं। असर्शन ये कहता है क्योंकि वे पहले से अधिक समय खेलने में व्यतीत करने लगे हैं। कारण क्या है? कंप्यूटर और स्मार्टफोन ने वास्तविक दोस्तों तक पहुंचने में वृद्धि की है।
जो आपके कंप्यूटर और स्मार्टफोन हैं उन्होंने वास्तविक दोस्तों तक पहुंच में वृद्धि की है और बच्चे अपने जोड़ीदार के साथ सामाजिक संलग्नता प्रदर्शित कर रहे हैं, अधिक समय खेलने में व्यतीत करने लगे हैं। ये ऑप्शन इसमें कौन सा होगा ये आपको खुद से करना है। खुद अपना दिमाग लगाइए, खुद अपना सोचिए और बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। आज का टाइम देखिए और क्या होना चाहिए। नाउ द नेक्स्ट इज दूध के पाउडर के उत्पादन में आने वाली प्रक्रियाओं को सही क्रम में लगाइए। जो मिल्क पाउडर बनता है उसका जो प्रोडक्शन है उसमें कौन कौन सी प्रोसेसेस की जाती हैं, कौन कौन से मेथड्स यूज़ किए जाते हैं, उसको आपको सही क्रम में लगाना है। Pasteurisation, evaporation, milling, packing, clarification, वसा को अलग करना, रोलर ड्राइंग। तो इसमें आपके ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सबसे पहले है आपका क्लैरिफिकेशन, देन आपके वसा को अलग करना, then A B G C and D. D is packing सबसे लास्ट में आ जाएगा। Okay, now the next is क्षेत्रीय दौरा, मतलब जो आप क्षेत्रीय भ्रमण कराते हैं एरियाज में जा जाकर लोगों को प्रेरित करने का तरीका है जिससे उन्हें नई विधि को, जो न्यू मेथड्स हैं क्षेत्र में अपनाए जाने के फायदे के बारे में जानकारी दी जाती है। ये आपके आदर्शन कहता है। क्यों, रीजन क्या है? यह नए अभ्यास के बारे में शक, अंधविश्वास और प्रतिकूल व्यवहार को दूर करने में मदद करता है। बिल्कुल सही बात है। जब हम एज ए एक्सटेंशन वर्कर जाते हैं, क्षेत्रीय भ्रमण करने जाते हैं या स्टूडेंट्स लाइफ में भी जाते हैं, तो वो क्या है, हम कोई नई विधि सीखते हैं, वहाँ पर जाके लोगों को नई विधि सिखाते हैं, उस एरियाज में उनको यूज़ करने के लिए प्रेरित करते हैं, उसके फ़ायदे के बारे में बताने जाते हैं। ठीक है, वो जो नई विधि है वो क्या, आप, आप मान लीजिए मिनरल वाटर के बारे में बताने गए कि भाई प्यूरीफाई वाटर पियो या वाटर को बॉईल करके पियो, आजकल पानी गंदा है, ठीक है, आप इतना ही बताने गए। तो अब उन्हें बताएंगे पानी को बॉईल करने से क्या होगा, या जो लोग सक्षम हैं वो प्यूरीफायर लगा सकते हैं अपने घर में, उसका फ़ायदा क्या है उनको मिलने वाला, उनको वाटर बॉर्न डिजीज़ नहीं होंगी। तो ये जो आप नई पहल कर रहे हैं, ये जो आप एफर्ट कर रहे हैं, वो क्या करेगा, वो जो भी लोगों का एक प्रतिकूल व्यवहार है, मतलब जो एक नेगेटिव बिहेवियर है, जो अंधविश्वास है या जो शक है, जो भी कुछ है उनके मन में, उसको दूर करने में मदद करता है। मैंने यहाँ पर वाटर का एग्जाम्पल लिया है, बात किसी भी प्रकार की हो सकती है। हम चाइल्ड मैरिज के ऊपर बात कर सकते हैं जो कि अब ख़त्म ही है लगभग, लेकिन कई एरियाज़ में है, या हम शिक्षा की बात कर सकते हैं, सबसे एजुकेशन की बात कर सकते हैं, एजुकेशन के फ़ायदे बता सकते हैं बच्चों के लिए, गर्ल्स के लिए। तो वो क्या करता है, लोगों में जो भी उनका नेगेटिव व्यवहार है उसको दूर करने में मदद करता है। क्षेत्रीय भ्रमण, जगह जगह जाकर आप उनको भ्रमण कराइए, जहाँ अच्छा प्रोडक्शन है किसी चीज़ का उसके बारे में दिखाइए, तो ये हेल्प करता है। ओके, तो आपके ऑप्शन इसमें क्या हो जाएंगे, दोनों ही ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हैं।
And the last question is आज की वीडियो का, सूची वन में दिए गए सक्रिय कुछ तत्व हैं, उस सूची सेकंड में दिए गए मसालों से मिलाइए। जिन्होंने भी स्पाइसेस वाली वीडियो नहीं देखी है, UGC NET के लिए स्पेशली मैंने वो पढ़ाई थी, स्पाइसेस पढ़ाए हैं उसमें सारे, किस स्पाइस में क्या मिलता है आपके। तो यूजिनॉल है आपके, एलिन है, ओलियोरेजिन है, सिनकॉल है, करक्यूमिन है, ये सब मैंने आपको उसमें पढ़ाया हुआ है। तो पढ़िए और ये ऑप्शन सॉल्व कीजिए कि कौन से जो आपके मसाले हैं उसमें कौन सा जो एक्टिव, अ, एलिमेंट है वो प्राप्त होता है मसालों में से। तो वो स्पाइसेस वाली वीडियो देखना मत भूलिएगा, उसको देख के कीजिए और जिन्हें आंसर आता है वो भी कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए वीडियो कैसा लगा। पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, अगर नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करना भी मत भूलिएगा। ओके, एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much students. Next video में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट मतलब और ज़्यादा क्वेश्चंस के साथ। चलिए okay, bye, keep it up, पढ़ते रहिए।